अश्राम अलेकुम नमस्कार सस्रिया कालन गड़ इवनिंग मैं हूँ अर्जु कास्मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ओफ यू अमें जी आप सब के जाने पहचाने सुमीद पीर जी ने जॉइन किया है बहुत शुक्रा सर क्या पाएं थैंक यू सो मच और आज हम आप से समझना चाहेंगे के सर चाइना और तैवान का क्या चल रहा है लेटिस्ट क्या है और सबसे अमेरिका को क्या फाइदा हो रहा है या आपके ख्याल से एक बार फिर कोई पिटी हुई गेम जैसे एक कही जाती है अफगानिस्तान में को उस तरह की कोई चीज देखने को मिलेगी क्या देखिए अभी जो चल रहा है कल एक बहुत इंपॉर्टन डेवलेप्मेंट हुआ है ताइवान और अमेरिका और ताइवान चाइना इस ट्र चाहिए और उसके 48 गंटे बाद यूएस अपने दो बड़े डिस्ट्रॉयर को भेज़ देता स्टेट्स टाइवान इसके पीछे क्या और एक कंबाइंड बैटल गूप को बेज़ देता स्टेट्स टाइवान की तरफ वह कंबाइंड बैटल ग्रूप इनके साओट चाइन है अब जो यूएन कंवेंचन है उसके अकॉर्डिंग क्या होता है आपकी आइलाइंड से जो आपका कोस्ते होसे आपका 22 मील तक आपका 22 मील तक आपका वाटर क्रेटोरियल माना जाता तो उसमें कोई आ नहीं सकता यह रूल है वोल्डवर उसके 200 नौटिकल माइस तक से निकल सकते हैं अगर वह आपको इंफॉर्म करते हैं उनके इंटेंशन क्लियर हो अब चाइना तो कहता है सारी टेरिट्री मेरी आप यहां आ नहीं सकते हुआ कि यूएस ने दो जहाज अपने डिस्ट्रॉयर यह उनको साथ चैना सी से मोबिलाइज किया यहां उन्होंने भी चला दिया अब यह फिर परिशन हो गया है यह फिर दो जहाज आ गए अब चा यूएस आजगे में यूएस भाब गया है कि चैना की ओकाद कि ती यूएस को पता है लड़नी सकता है हम ने यह नौमी की बात की हमने लास्टमी बहात कि लगने करने के लिए चायना को क्या करना पड़ेगा चायना की नेवी में कितनी ताकत हैं अभी हमने यह भी की नीगििघ्स तो मिलिटरी पावर की बात करे आजू जी तो जोills ने चाईना कीट दस aircraft carrier है, combined battle groups दस हैं उनके पास, चाइना के पास अभी दो हैं, अगर आप इन सब को देखे, देखे एर फोर्स में आप उनसे उपर नहीं, नेवी में आप उनसे उपर नहीं, आप उनसे उपर नहीं, land assault तैवान का हो नी सकता, अगर ये information हमें आपको पता, तो जाहिर सी बात है कि Americans को तो उनसे जादा ही पता होगा, उन्हें लगा कि भाई ये अभी ये चाइना लड़ नी सकता, अभी इसकी हमत या उकात लड़ने की नहीं, अभी इसको प्रोग करो, प्रोग करो, प्रोग करो, दो चीजों का फाइदा अमेरिका का, पहली बार, अगर लड़ाई होती भी है तो अगेन अमेरिका की जमीन के बाहर है, उन्हें फर्क पड़ेगा नहीं, आपके दर्वाजे पर लड़ाई है, आप लड़ो, मुक्तो उसके नतीजे, दूसरी बात, अगर लड़ाई होती है अर्जुजी, तो ताइवान जो ताइवान ऐसा वो वैसा रहे गाई नहीं, ताइवान बन जाएगा Syria, ताइवान बन जाएगा Ukraine, वो ताइवान चाइना की किसी काम का नहीं है, पॉइंट नबर थीन, इस लड़ाई में लहेंगे महीनों, महीनों के बाद भी outcome का कोई आपको guarantee नहीं है, तीसरी बात, अगर ये naval, क्योंकि हो नहीं naval conflict, अगर आप नेवी अपनी ल आप उसकी लिए आदी आप यहां लाओगे तो आप उस नेवी के साथ American firepower ले लोगे नीले पाऊगे, फिर अमेरिका के allies है, जापान हो गया, इंडिया हो गया, और एक वर चीज़ा है, अगर आप अमेरिका पर हमला करते हो, नेटो का member है वो, तो अमेरिका पर हमला पूरे तो आप नेटो से भी वोड़ोगे, तो अमेरिका नेवी, अलाइड नेवी, जो हमारी है, जो हम हो गए, जापन हो गया, ऑस्टिल एकॉर्ट के members है, अमेरिका के दुनिया भर में basis, जो ताइवान के पास है, जो डिवोग अश्या की उसकी बात करें, और नेटो की नेवी, अगर यह सब आएगी, चैन यू डिफेंट ताइवान, यह जो डिफेंट ताइवान, आप ताइवान पर कभजा नहीं कर पाऊगे, आप ताइवान का कुछ नहीं बगाड़ों, इसमें आपकी उकात खतम हो जाएगी, अब वर्ड स्पेक्टर में अमेरिका क्या करा, बार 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 यह प्रोवो कर दिखारा, इसमें की अउकात कुछ नहीं बखवास कर सकते, बात नहीं कर सकते, वह पकू पेजर वाली स्टोरी है, बात बहुता दमकी बहुत देता था, तरिक नहीं बाता था, अब यह दूसरी चीज है, अब यह उसका एक एंगल होगे, आपके किसी काम को, आपकी 90% पॉपलेशन ताइवान में हन चाहिन है, जो अलग रहना चाहती है, और एक और चीज हुए आतुजी, आइबान को पीछे युएस ने बोला, आपको छे महिने का एमुशन की गारंटी लेते, छे महिने तक हम आपको अनिंटरॉप्ट अमुश कछे में साफ हो गही है कि युएस के स्पेशल पॉर्स कि यूएस ने शिर्यारियर किया ककी आना को च wann जहाइसे संवंदरी जहासे उनको ले लिए तरह रहा है, आप Air से हा नहीं ay सकते तीन लाख की हरा ताइवान के की चैना के पास 8-9 लाख है इनके पास 3 लाख है और अर्जु जी एक ओर इंपोंटेंसी जा मेंशन करना है कि जब एरेश्या उक्रेन की लड़ाई हुई और चाहिन आपने हवाव दिखाने लगा टाइवान के पास 3 लाख है रिजर्व थे आज के डेट में टाइवान के वह रिजर्व बढ़के 2 million हो गये 20 लाख हो और यह 17 लाख लोग खुद गये हैं गवर्मेंट गवर्मेंट नहीं नहीं वुलाया इनको कोई प्रशर नहीं है कोई पर्चुन की दुकान चलाता कोई सिविल इंजिनेर है ट्रांसमिशन इंजिनेर है वहां आज रात रात पर ताइवान में लाखों लोगों की ट्रेनिंग होती है आंस के साथ और अब आप सोचे आपके पास अगर आप आई-लाइंड में आभी जाते हो तो आपके बास दो लाख का रिजर्व है विच इस आम और यह आई-लाइंड चोटी जगर तो दो लाख के रिजर्व से लड़ने के लिए आप आपको 6,000,000,000,000,000 पोज लानी पड़ेगी आप वो फोज लाओगे कहां से समंधरी रास्ते से पार करना पॉजबल है नहीं आपके इतने बड़े ट्रास्पोर्टर आपके पास है नहीं चाइना के पास मेड़ेर फिलिंग की पॉसिबिल्टी नहीं दो मेड़ेर टैंकर स है को चाइना के पास जंगी बेड़ा आपका तबाह हो जाएगा क्योंकि अगर आप इतने लोगों से बढ़ोगे तो अगर आप तैवान पे अगर आपकी कुछ कुछ उतर भी गए बूले बढ़के तो बाकी तैवान को जीत होगे कैसे अब आपको मैं दिखा हूँ आप ए हमने बात की थे अर्दू जी जब रेशियन युक्रेइन कॉंसर्ट हो में अर्दू कुछ लोग करें तीन दिन चलेगा मैंने कहीं महीनों चलेगा जंक मैंन होती है ना सडकते तो यह महीनों चलती है अब आप देखिए 6-7 महीन होगे जंक चल रही है चल रही है और रेशि लोग को हराने के लिए आपको 60 लाग लोग चाहिए तो अगर वहां 20 लाग वर से 60 लाग होता है तो जजीरे में बचेगा क्या वो तो ग्रेवियर बन जाए वो सीरिया के पीचे जाएगा वो जजीरे आपके किसी काम का रहेगा नहीं दुनिया बर से आपने पंगा लिए किसी आपके काम करने एक और एंगल है अगर हम अभी हम चाइना में कोई बड़ी बड़ी दो तीन डेवलोपमेंट्स को देखे तो चाइना की अगर यह लड़ाई करती है तो एक्सपर्ट का माना यह 50 साल पीछे चली जाएगी और अमेरिका बिल्खूल यही चाहता है यार लोगो उसमें वरेंगर यह लोगो जें जेख इस पूलाप्स हो जाएगी अगर ही आपकी बार गिरी तो पचास सो साली पीछे चली जाएगी तब अमेरिक तब चाइना विल नवर बी एठाट लिए अनी टामें और फ्यूचर अमेरिक इम यह एं प्रवोकेशन इसलिए है उन्हें पता जी जिंग पिंग का चेहरा सब कुछ है वह अगर खेल गया तो हमारे तो फाइडा है खेल गया तो चाइना नाम की जो मुसीबत है हमारे जियो कुल्टिकल रडार से दूर खतम हो पूरी यह दिकती खतम हो जागी इनको जिंदगी में अगर यह आपकी वार लड़ी वह मुका भी गया अब देखें दो तीन बड़ी इंपोर्टन चीज आई है अपने देखो मजदा ने बंद करती हॉंडा ने मुकान करती टायोटा को दुकान बंद करने के कगार पे हैं वो कह रहे हम चैना से निकते टेसला जो इनका खास चे चार में से पांच में से चार बड़े रिवर सूप गये हैं यांक से जिसे हम इंडिया में ब्रंपुत्र कहते हैं उसमें पानी 40% लेवल पे है इस सब परिसे को देखते हुए एक्सपोर्ट्स डावने एक्रॉमिक आउट्टुक तीन से भी नीचे आगे है नीचे तीन से आजू जी एक और चीज़ और चीज़ और रियल एस्टेट में जो लोग इनको जो मॉटिगेज लेते मंदब लोल लेते माकान के पैसा देते हैं मिल्योंस अपीपल आर पास पैसे इंडियर ने को दे कहां से मॉटिगेज है ऐसी परिस्तिती में चैना लग नहीं सकता एक् के थैना बहुत दो तीन दिन पहले एक दिन पहले निमो लोग निकतला आखको शूचेंज हर ये चैना के ट अधराश पैली बार हुआ सब्सक्राइब करने लिए अब यह सीधा सीधा निशाना जी पे हैं पहले उनकी एक मिटिंग वी जान को बोला गया बाई एकनोमी पे जान दो इसके जी और उसका नंबर टू एकनोमी की बात करने लेगे अब यह सीधा सीधा उस पर हम लाए कि भाई आप डॉमिनेट कर रहे हो कमनेश प्रटी को अबीजी के पास क्या करें ली प्रेजिदेंट है शी निगंपिंग फ्रेव सेट उसे करती और करती है सब्सक्राइब तरन rayे को ठीक सकता हूं कि इसी उनिलाटरल पावर को चैलेंज किया गया और बोला गया है कि जो माउं ने गल्ति की थी ग्रेट कल्चरी करने जा रहे हैं इसका सिधा माउं से और जो माउं तरह पर आपने रहते रहते एक लेजिसलेशन रहे था जिसका इसमें यह था कि अगर वो चाहे वह जो चाहिए जो चाना प्रटी को हर चीज कंट्रोल थे साइंस, टेक्नोलजी, फिस्क, पावर, एवरीफिंग तो अनीफिंग विल बी कंट्रोल एंड डॉमिनेटे डिसाइड पर चैनीज कंट्रोल पार्टी जब देंग ने वो चीज हटा दी थी जो सीचीप है जो कंट्रोल चीज हटा दी दो हजार सत्रह में जी ने चोरी चुप जो उन्हें अब्सडूट पावर देता अभी अक्टूबर में पॉलिट भी रोका यह अगले महिना माना सेक्टमबर में तो आई गे लगब लगब पॉलिट भीरो कॉंग्रेस की मिटिंग है तो अब क्या होगा इसको फो टैम मिलेगा नहीं मिलेगा क्योंकि जी चाइना क अगर लड़ेगा तो इसी खतम हो जाओगे सारे तो विच अबर वे अमेरिक आप बिल्कुल ठीक कहरें कि जाहरे हर तरफ से प्रेशर है चाइना को पर लेकिन साथ-साथ यूके की तरफ से भी एक निउस यह भी चल रही थी कि यह कहा जा रहा है कि चाइना को वर्ल्ड के तो इस कॉप कैसे देखते हैं कि इतना जादा मतब क्यों खौफ जदा है लोग दिए यह एक अजीव सा फिरॉबना है दो हजार पंदरा में शी जिंग जो आप कहें उसे पिंग-पॉंग भी कहता हूं कहीं बाद वो क्या हो गये थे लंडन लंडन में क्या गया जी लंडन चीज़ है कुईन के साथ वो यह वो जाम से जाम तकरा रहे थे चेर्ट स्विस हो रहा था तोस्ट तो दे क्वीन अल अब यह डेविड कैमरान शाहिद उनके प्रजार मंतिक थे उन्होंने बोला था इसा गोल्टन एरा ऑफ चाइना यूके रिलेशन यह दोजार पंदरा क तो दोस्त गुम रहें बहुत सा बहुत साल उबाक कॉलेज के बाद मिले है तो आज सब्ड़ा भूम फिर आए अब होता कि देरे देरे चायना का जो असली रूप दुनिया के सामने आता रहा आता रहा आता अब दोहजार पंदरा का चायना क्योंकि दोहजार पंदरा में यह जो मैंने आपको लेलिश्टेशन अभी बता इसने मैंने बताई थी यह 2015 में शीजिंग के पास नहीं थी और तब नहीं इसको एक युनिलाटरल पावर दिया जाता था तब कुछ चीज़े इससे निकाली भी जा सकती जो डैंक जॉंपिंग ने का था ऐसा ही होना चाहिए इसने वह लेजलेशन लाई और माव वाली हरकत इसने फिर कर दी अब 2017 में यह जैसी डेलिगेशन आएंगे आप देखेंगे 2018 से चाइना के तेवर बदल के सबके से ज्यादा असर्टिव हो गया मुझे यह बी चीए मुझे यह बी चीए मुझे यह बी चीए यह 2018 में होता ह अब क्या होता है अब दीरे दीरे आप देखें फिर यह चाइनीज वाइरस आया सब को सामने पता है यूके ने खुले आम बोला भाईया हमें वह नहीं चाहिए टेकपल कर लो हमें दोजाचोबिस ता क्या दोजाचबिस तक सारा चाइनीज एक्यूमें टेलिकॉम सा अटा सब्सक्राइब यहां अपनी नेवी पोबलाइज करा गें चाइना पहले इंको बगी में बिला रहे था वो यह बेर शेर पिला रहे वो पैक से जाम से जाम टकरा रहे थे दो साल में ऑपनी उकाद दिखा ली तो जंगी बेडा अब उनका सब्सक्राइब अब दिखी यूकी और यूस तो साथ के पार्टनर जो यूस करेगा उख करेगा साथ चलेंगे ये अब यूके को चेगी अप बैट थर्ड बिगेष्ट पार्टनर इंवेस्ट करता है आपका यूके मों इंडिया है हमारे साथ्रेड में 17 वा थोरे नंबर पर आते हैं चाइन हमारे साथ इतना जारा ट्रेड नी उनका इन्वेस्मेंट हम इन्वेस्मेंट नम्बर थर्ड है और वहां पे जो सो बिलिय का 30 billion का trade deficit है UK का 30-35 billion का trade deficit है चाइना के साथ फिर होई कहानी चाइना की याद है लेकिन हमारे सुमी जी हमारे की इंप्रेशन भी है कि शायद सुपर पावर बने जा रहा है चाइना इसलिए इंडिया परेशान है और बाकि जितने लोग भी उसके अगेंस्ट है वसलिए जाने क्योंकि अमेरिका को टुफ टाइम सरिफ चाइना दे सकता है और चाइना सुपर पावर बनने जा रहे कि यह बात किस तरह देखा इसका भी जबाब दे तुम पहले यह कप्लेटर नों आ तो आज जी अब यह ट्रेड रात राप में बननी हो सकता अब दिखिए जो मै जो पूटेंगे तो मैं इनको बहुत बहुत जेंगरस नेशन ऐसा कुछ ख़दाब दूगी मलब यूके इनको डिकलियर करेगा हमारा यह सुवन नंबर वन थ्रेट है अब पांच साल पहले साथ साल पहले जिनको बगई में बिठाके शंपियन पिला रहे था आज दोनों दोनों में रेस लगी है चाइना कितना बड़ा थ्रेट है तो मतलब कोई भी आए चाइना को एक इंटरनेशनल थ्रेट पीस का थ्रेट जो मैं 2019 में कह रहा हूं देगे चोटा आदमी कहता कोई सुनता नहीं बड़े लोग कहते तो सब सुनते है तो ठीक अची बात है तो अ बड़ा थ्रेट बता है मैं इसको कितना बड़ा थ्रेट बटाओ पर आज यूर्प यूरप की वन आप तीन प्रोमनेंट इकनोमी जर्मेनी यूक और फ्रांस तो आप जानते हैं एंटी चाइना है जर्मनी थोड़ा इदर उदर हिलता रहता है बट यूके का स्टैंड एं मिटिंग रूम में नहीं हो रही कोई दबे पाउस की बात ने करा खुल के पॉब्लिक फोरॉम्स में बात हो रही है लोग को बता किया रहा है एलेक्शन का इशू बन के है चाइना चाइना का ठ्रेट इलेक्शन इशू यूनाइट किंग्डम यह बहुत बड़ा जियो खड़ा हो जाए कोई वो कहते हैं यह सलूशन है हमारे तभी कहते हैं आप तारीक के तालिबान है कभी कोई और गुरूप कभी आइसिस खुरासान है वहां चाय कॉफी भी पिने हैं कहवावाव पिने भी जाते हैं सचाई यह है कि अमेरिका ने उनकी चाइना की अवकाश शैड़ा आप आपके घर में कोई शिफार रहा हुआ आपके जहास पर जहास जहास फ़र है आप कुछ नहीं कर पा रहे हूं हए आप कुछ नहीं कर पा रहे हो तिक है उतक्जी मैं नहीं सब्सक्राइं बढकर ये बिलीन बलोडों आपके wyco पाकिस्तान में दुबा दिया आपने देट सो बिलियन डॉलर बस्यार असात के दुबा दिया ठीक है रियल एस्टेट वा पके डिफॉल्ट हो गया आपने अपना ट्रैक ट्रैक पे क्रागड़न के तीन डॉलर आपका ऐसे रिजर गिर रहा है तो अपका यह जी चीज़े दुकान चलाने के लिए चाहिए तो यह ऊपर किस्टानने कि यह वह अगर चाइना की सुपर पावर बनना इंडिया के होते हुए चाईना आपको इनकी उकाद दिख जाएगी आपको क्यूंकि अगर आप दाएं बाएं उल्टा सीधा पैसा फैंको इक बाद बताईए पीछी को चाइनीज इंजिनियर मारे गए थे पाकिस्तान में आप से इनोंने 84 मिलियन डॉलर का तो मौवजा मांगा पहले हमें मौवजा दो मुझे बताईए क्या पाकिस्तान आर्मी चाइनीज इंट्रस्ट कर पाई बलोच इस्तान में नहीं सीपक पर क जना के दुनिया बर में प्रोजेक्स ना में पैसा लगा उऑ चालू है नहीं इनोंने अफरीका में पैसा लगा वह चौलू है नहीं थो THOMPS छालू है नहीं बताई है । वान के लिए जाना दिए बिगस पैन इन आ आप एक मंदे से लड़ोंगे दो बंदो से लड़ोंगे आप खड़े होगे दुनिया से थोड़ी ने लड़ोंगे ऐसा तो कोई प्राइब ही नियुगा व्यागा एक बार सबको देख लेंसा बोलीवूट में डायलोगोंगे और तो लास्ट चीज मैं बोलूँगा जियोप्लिकली पीपल डिलिंकिंग फ्रॉम चाइना अगर आपके फैमिली होंगे आपके दोस यॉनाइटे स्टेट्स में होंगे अगर वो किसी भी में काम करते होंगे और आप उन से बंट पूछेंगे क्या आपको बोला गया कि स्टाइ दिलिंकिंग फ्रॉम चाइना और अभी हम भी बहुत कुछ कर रहे हैं इनको थीक करने के लिए और अगर इनकी उकात होती ना यह लदाक में दो साल से बटेर निखा रहे होते हैं लेकिन वाके में इस तरह की बातें यहां पर चल रहे हैं चाइना को लेकर और हमारे हां तो अब पाकिसन की बात नहीं करी वैसे कहा जाता है कि यह जाए सुपर पावर बनने जा रहा है यह किसम कर लेकिन साथ साथ हम यह भी देख रहे हैं कहीं न तोड़पोड जो है वह मौझूद है डामेजस हैं चाइना की साइड पर और यह और बात है कि उसको माने यह ना मने लेकिन बाहराल यह डैमेज भी लोगों को नजर आ रहे हैं ताइवान के बाद तो और ज्यादा अब्यस हो गए जी आप कुछ कहना चाहिए आट अब आपने एक पिक्चर थी एक टिक आपनी पिक्चर एक थी चाहिए प्ले नेर आप त्यूम में को डियाएं अब थानगी ऐसे पानी की बूम टपकती है ऐसे दो खस्ता है खुछ क्यों है करें रेस्त वाटर विल दो जब डैम में इन एक पानी की बूम टूम time will do the rest, हमें कुछ नहीं करते हैं, जो करना था, जब बांध में दरार आ जाती, बाकी काम पानी का प्रेशर हो, पानी का वाल्यूम करता है, वैसे उनके time में time, और इनके जो करम कांड है, ये बाकी काम कर देंगे, किसी को कोई टेंशन नहीं, पानी टपकता दिख रहा है, बा काफी tough time जो है, वो China को दिया जा रहा है, thank you so much sir, कि आपने जोइन किया, बहुत अच्छा लगा बात देंगे, बहुत शुक्रिया, thank you.